जय हिंद, आप सभी का स्वागत है आज की इस स्पेशल वीडियो में। दोस्तों, इस समय हम हैं टेरिटोरियल आर्मी की ऑफिशियल वेबसाइट पर और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे टेरिटोरियल आर्मी में निकली एक और भर्ती के बारे में। तो दोस्तों, इस समय ऑल इंडिया में जो है वो टेरिटोरियल आर्मी की भर्ती की नोटिफिकेशंस डेली जारी की जा रही हैं। तो आपके स्टेट की कब जो है भर्ती होनी है TA army में, उसकी जानकारी भी आपको इसी चैनल पर मिलेगी। ठीक है, क्योंकि एक एक करके मैं पूरी की पूरी वीडियोस डिटेल में लेकर डेली आ रहा हूं। तो दोस्तों, यह है टेरिटोरियल आर्मी की ऑफिशियल वेबसाइट और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे TA headquarter group eastern command में निकली भर्ती के बारे में। तो इस ईस्टर्न कमांड में कौन कौन से स्टेट्स आते हैं जिनकी ये जो भर्ती है, कौन सी बटालियन में भर्ती है, फिजिकल, मेडिकल, रिटन एग्जामिनेशन और भी जो भी मिसलेनियस पॉइंट है इस भर्ती से रिलेटेड, वो हम सब आपको देने वाले हैं। तो दोस्तों, इस ऑफिशियल वेबसाइट पर आप जैसे ही आएंगे तो आप देखेंगे ये फ्लैश हो रहा है advertisement for recruitment under TA group headquarter eastern command. आप इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे ये नोटिफिकेशन जो है वो खुल के आपके सामने आ जाएगी। ठीक है, तो चलिए, इस नोटिफिकेशन को मैंने ऑलरेडी डाउनलोड करके रखा हुआ है, तो हम स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं कि ये जो वैकेंसीज हैं वो 166 इन्फेंट्री बटालियन TA जो कि आसाम की बटालियन है, इसकी भर्ती होनी है। कब से कब तक होनी है? 12 नवंबर 2024 से 26 नवंबर 2024 तक। अब हम दोस्तों बात करते हैं वैकेंसीज की। ठीक है, तो अगर हम वैकेंसीज की बात करें कि इस भर्ती में कितनी वैकेंसीज हैं, तो सोल्जर जनरल ड्यूटी की 165 वैकेंसीज हैं, सोल्जर चेफ की 14 वैकेंसीज हैं, सोल्जर हाउसकीपर की 7 वैकेंसीज हैं, सोल्जर हेयर ड्रेसर की 6 वैकेंसीज हैं, सोल्जर वॉशरमैन की 6 हैं, मसालची की 1, चेफ मेस सॉरी कुक मेस की 1, चेफ स्पेशल की 1, इक्विपमेंट रिपेयर सोल्जर की 1, क्लर्क की 4, स्टेवर्ड की 1, आर्टिशियन की 1 और आर्टिशियन वुड की 1 वैकेंसी जो यहाँ पर निकली है। Area wise schedule of recruitment is as under. अब हम बात करते हैं एरिया वाइज शेड्यूल की कि कौन सी डेट और किस टाइम पे कौन सी डिस्ट्रिक्ट के जो हैं वो बच्चे इस भर्ती में शामिल हो सकते हैं। तो 12, 13 एंड 14 नवंबर 2024 के लिए तिनसुकिया डिस्ट्रिक्ट जो कि आसाम की है, उसके जो बच्चे हैं जो भी इसमें भर्ती में शामिल होना चाहते हैं वो जा सकते हैं। ठीक है, 12, 13 एंड 14 नवंबर को पूरी तिनसुकिया डिस्ट्रिक्ट की जो है वो आसाम की भर्ती है। कहाँ पर भर्ती है दोस्तों? भर्ती की लोकेशन ये दी हुई है, Chabua mini stadium, village Chhetia गांव, Chabua, Dibrugarh, Assam. Nearest railway station है तिनसुकिया और डिब्रूगढ़। ठीक है, यहाँ पर आपके लिए पहुंचना है। अब है दोस्तों 15, 16 एंड 17 नवंबर 2024 के लिए डिब्रूगढ़ डिस्ट्रिक्ट की भर्ती है। 18 और 19 नवंबर 2024 के लिए दोस्तों चराईडियो डिस्ट्रिक्ट आसाम की भर्ती है। 20 और 21 नवंबर, 22 नवंबर, 23 नवंबर, 24 नवंबर, इस प्रकार जो भी आपकी डिस्ट्रिक्ट्स दी गई हैं यहाँ पे उनकी भर्ती इस डेट में होनी है। सभी को मैं कवर नहीं करूंगा क्योंकि फिर वीडियो हो जाती है बहुत लंबी। अब दोस्तों भर्ती का डेट तो मैंने आपको बता दी कि आपकी डिस्ट्रिक्ट की कौन सी डेट में भर्ती होनी है। अब बात करते हैं टाइम की। तो अगर आप इस भर्ती में जाना चाहते हैं तो अपनी डिस्ट्रिक्ट के सामने जो डेट दी गई है, जैसे कि अगर आप डिब्रूगढ़ के हैं तो आपको 15, 16 और 17 नवंबर 2024 के लिए किसी भी दिन तीनों में से आपको कहाँ पहुँचना है, इस लोकेशन पर पहुँचना है। और 500 का मतलब है सुबह 5 बजे आपको जो है वो वहां पर पहुंच जाना है। ओके, चलिए अब बात करते हैं एज की। तो दोस्तों आपको पता है टेरिटोरियल आर्मी में जो है वो एज 18 साल से 42 साल तक ली जाती है। ठीक है, तो 18 से 42 साल के बीच में अगर आप हैं तो इस भर्ती में शामिल हो सकते हैं। Education qualification, soldier general duty. Okay, तो एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो अगर आप सोल्जर जनरल ड्यूटी में भर्ती होना चाहते हैं तो आप क्लास 10th पास होना चाहेंगे। आपकी जो ओवरऑल परसेंटेज है क्लास 10th में 45% से कम नहीं होनी चाहिए और आपके किसी भी सिंगल सब्जेक्ट में 33 नंबर से कम नहीं होने चाहिए। ओके, चलिए सोल्जर क्लर्क इंटरमीडिएट पास होना जरूरी है। आर्ट, कॉमर्स, साइंस किसी भी स्ट्रीम में 60% मार्क्स होना चाहिए ओवरऑल और 50% मार्क्स किसी सिंगल सब्जेक्ट में इससे कम नहीं होने चाहिए। ओके, चलिए सोल्जर ट्रेड्समैन ऑल ट्रेड्स के लिए है दोस्तों ये, केवल हाउसकीपर और मैस कीपर को छोड़ के। तो अगर आप ट्रेड्समैन में भर्ती होना चाहते हैं हाउसकीपर और मैस कीपर को छोड़ के, तो आपको 10th पास होना जरूरी है। 33% आपके मार्क्स 10th में होना जरूरी है। अब बात करते हैं दोस्तों सोल्जर ट्रेड्समैन, हाउसकीपर और मैस कीपर को, जो कोई हमने यहाँ पर छोड़ दिया था। तो हाउसकीपर और मैस कीपर में अगर आप भर्ती होना चाहते हैं तो क्लास 10th अगर आप पास हैं तो आप इसमें जा सकते हैं। ओके, अब आगे चलते हैं दोस्तों और बात कर लेते हैं फिजिकल स्टैंडर्ड की। तो हाइट है दोस्तों इस भर्ती में 160 सेंटीमीटर, लेकिन 3 सेंटीमीटर के यहाँ पर रिलैक्सेशन दिया जा रहा है। वो किन के लिए दोस्तों? Domicile of eastern Himalayan region, जैसे कि Sikkim, Nagaland, Arunachal Pradesh, Manipur, Tripura, Mizoram, Meghalaya, Assam and hill region of West Bengal, Darjeeling और कालिम्पोंग डिस्ट्रिक्ट्स। ठीक है, and Indian domicile Gorkha, Garhwalis and Ladakhis, इनके लिए 157 सेंटीमीटर हाइट ली जाएगी। बाकी जो असामीज हैं उनके लिए 160 सेंटीमीटर हाइट ली जाएगी। चेस्ट आपका 82 सेंटीमीटर होना चाहिए दोस्तों, और अनएक्सपेंडेड मतलब 77 सेंटीमीटर नॉर्मल, और उसके बाद में जब आपको सांस भरने को बोला जाएगा मतलब फुलाने के लिए, तो आपका चेस्ट जो है वो 5 सेंटीमीटर फूलना जरूरी है और मिनिमम 82 सेंटीमीटर हो जाना चाहिए।
वेट जो है दोस्तों हाइट और एज के हिसाब से आजकल लिया जाता है, पहले की तरह नहीं कि 50 kg, आपकी हाइट और जितनी एज है उसके हिसाब से आपका यहाँ पर वेट लिया जाएगा। ओके, अगर आपको वेट के बारे में जानकारी चाहिए तो मुझे कमेंट करना, मैं उसकी भी एक सिंगल सेपरेट वीडियो जो है वो बना दूंगा। अब बात करते हैं दोस्तों रिलैक्सेशन इन फिजिकल स्टैंडर्ड। तो अगर आप son of ex serviceman, son of serviceman और या फिर एडॉप्टेड सन है Ex Servicemen या फिर सर्विसमैन के, तो आपके लिए हाइट में 2 सेंटीमीटर, वेट में 2 kg और चेस्ट में 1 सेंटीमीटर की छूट मिलेगी। आउटस्टैंडिंग स्पोर्ट्समैन अगर आप हैं नेशनल और इंटरनेशनल, नेशनल और स्टेट लेवल के, तो आपके 3 सेंटीमीटर हाइट की छूट, वेट 3 kg और चेस्ट में 3 सेंटीमीटर की छूट मिलेगी। ठीक है, ओके। टैटू वैटू नहीं होना चाहिए, है तो उसका एक सर्टिफिकेट लगता है, इस Notification का आप देख लेना या फिर मुझसे कमेंट में पूछ लेना। फिजिकल 1 मील का रन होगा दोस्तों, जिनकी एज 18 से 30 साल है, 5 मिनट 30 सेकंड में उनको ये रेस पूरी करनी है। अगर 5 मिनट 30 सेकंड में पूरी करते हैं तो उनको 60 मार्क्स दिए जाएंगे और 5 मिनट 31 सेकंड से 5 मिनट 45 सेकंड में पूरी की तो आपको 40 मार्क्स दिए जाएंगे। ओके, चलिए, जिनकी एज 31 से 42 साल है, अगर वो 6 मिनट 15 सेकंड में ये रनिंग पूरी करते हैं तो उनको 60 साल दिया जाएगा, 60 नंबर दिए जाएंगे। और 6 मिनट 30 सेकंड में अगर आप पूरी करते हैं रेस तो आपको 40 मार्क्स दिए जाएंगे। पुलअप्स इस प्रकार हैं दोस्तों, 18 से 30 साल अगर आपकी एज है और आप 10 पुलअप या फिर उससे ज़्यादा लगाते हैं तो आपको मार्क्स दिए जाएंगे 40, 9 33, 8 लगाते हैं तो 27, इसी प्रकार 7 में 21 और 6 में 16। और आपकी एज अगर 31 से 42 है तो 9 एंड एबव पुशअप आप लगाते हैं तो आपको 40 मार्क्स, 8 में 33 मार्क्स, 7 में 27 मार्क्स, 6 में 21 मार्क्स, 5 में 16 मार्क्स और 4 लगाते हैं तो आप फेल, मतलब 5 पुलअप्स में भी आप पास हो जाएंगे। उसके बाद आपका बैलेंस होगा, 9 फीट डिच होगा। और एक यहाँ पर जरूरी चीज़ दोस्तों फिजिकल की ये है कि फिजिकल के जो नंबर है वो रिटन एग्जामिनेशन में जुड़ते हैं, केवल क्लर्क कैटेगरी को छोड़ के। क्लर्क कैटेगरी के जो नंबर होंगे वो रिटन एग्जाम में उनका कोई भी मतलब नहीं है, केवल क्वालिफाइंग नेचर के ये नंबर्स मिलेंगे। रिटन एग्जामिनेशन होगा उसका, उसके बाद में आपका 20 नंबर जो है वो जनरल नॉलेज के होंगे, 20 क्वेश्चन 40 नंबर के, जनरल साइंस के 15 क्वेश्चन 30 नंबर के और एलिमेंट्री मैथ के 15 क्वेश्चन 30 नंबर के। इस प्रकार आपका होगा रिटन एग्जामिनेशन। ठीक है, तो उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि दोस्तों TA army की भर्ती की एक एक पॉइंट मैं अपनी इस सीरीज में कवर करने वाला हूं। तो चलिए, जय हिंद, जय भारत। कल फिर मिलेंगे एक और वीडियो के साथ में।